देखिए अगला प्रश्न है हमारे पास, प्रश्न संख्या बारह। 5.2 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त के किसी त्रिज्यखंड का परिमाप दिया है 16.4 सेंटीमीटर। ठीक है, देखो गौर से पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे एकदम प्रश्न को, कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे लिखते समय, बनाते समय। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। हमें त्रिज्यखंड का क्या दिया है, परिमाप दे रखा है, हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ये बात तो क्लियर हो गई। अब देखो जो त्रिज्यखंड होता है उसकी चाप की लंबाई का फॉर्मूला हमें पता था, है ना, बट वो कह रहा है कि त्रिज्यखंड का परिमाप, ठीक है, एक बात जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि त्रिज्यखंड का परिमाप है। अब देखो ये तो हो गया केंद्र, ये मान लेते हैं हम वो है हमारा त्रिज्यखंड, यानी ओ ए बी, ओ ए बी हमारा त्रिज्यखंड हो गया इस वृत्त का। अब देखो वो कह रहा है कि त्रिज्यखंड का परिमाप, त्रिज्यखंड का परिमाप क्या होगा? देखो परिमाप के लिए मैंने बताया था जितनी भी बाउंड्री दी हो किसी शेप में, मतलब किसी आकृति में जितनी भी उसकी बाउंड्री दी है उन सभी का योग हमारा परिमाप कहलाता है, है ना। देखो हमने बताया था ये तो होती है आपकी एल, एल होती है यानी चाप होती है, इसे चाप भी कहते हैं। ये चाप ए बी, चाप ए बी मेरी क्या है, एल है, एल मानते हैं, और ये ओ ए और ये ओ बी, तो O A plus O B plus L को मिला के बनता है परिमाप किसका, त्रिज्यखंड का। ठीक है, तो त्रिज्यखंड का परिमाप बराबर हमें दिया है कितना, 5.2 सेंटीमीटर। ठीक है, नहीं ये तो त्रिज्या हमारी है, त्रिज्या वृत्त की त्रिज्या है, इसका मतलब ये ओ ए का मान 5.2 और ये भी 5.2, लेकिन परिमाप का जो मान दिया है वो दिया है 16.4, है ना, 16.4 दे रखा है परिमाप। अब देखो कैसे करेंगे। अब त्रिज्यखंड का परिमाप क्या होता है हमारा ओ ए, वो साइड, दोनों साइड है ना, दोनों त्रिज्या O A plus O B plus हमारी एल, ये चाप एल, इसको एल मान लेते हैं, एल बराबर कितना है 16.4। तो देखो ओ ए कितना है, वही त्रिज्या है ये भी, और ये भी आपकी त्रिज्या है, एल बराबर 16.4। तो एल बराबर कितना आ गया, देखो ये कितना हो गया, ये हो गया 10.4, तो 16.4 माइनस 10.4, इसका मतलब एल बराबर आ गया कितना, 6।
चाप की लंबाई निकल आई छः सेंटीमीटर। अब देखो अगर उसने हमसे पूछा होता चाप की लंबाई तो हमारा प्रश्न ये यहीं पे खत्म हो जाता, लेकिन हमसे क्या पूछा उसने, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछा है, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछा है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें किसकी, आपकी चाप की लंबाई की, तो चाप की लंबाई का फॉर्मूला क्या होता है वो बताओ। चाप की लंबाई का फॉर्मूला यानी L बराबर हमारा क्या होता है, theta upon three sixty into two pi R, ये होता है theta upon three sixty into two pi R होता है, है ना, टू पाई आर होता है। अब देखो, अब अगर मैं यहाँ पे रख दूँ छः, छः रख देता हूँ मैं इधर, L का मान छः इधर रख दिया, बटे में नीचे ले गए हम टू पाई आर बराबर थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी, तो थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी का मान कितना आ गया, L upon two pi R. ऐसा मैंने क्यों किया है, देखो अभी आप समझ जाओगे क्यों किया है। इसको हम यही छोड़ देते हैं, समीकरण नंबर मान लेते हैं इसको एक, समीकरण नंबर एक। अब हमसे क्या पूछा है, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। तो देखो बेटा त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बराबर होता है क्या, थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी है ना, इंटू पाई आर स्क्वायर. तो थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी का मान क्या है, छः बटे दो पाई आर गुणा पाई आर स्क्वायर. देखो यहाँ पे पाई से तो ये पाई कट गया, आर से इसकी एक पावर हट गई, ठीक है, और इससे ये दो तीन बार कट गया, तो कितना बचा हमारा, बचा three into R, three into R, तो three into five point two, R की वैल्यू कितनी है पाँच दशमलव दो, तो तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, यानी पंद्रह पॉइंट छः सेंटीमीटर स्क्वायर आपका निकल के आ गया आंसर। क्या, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल कितना आ गया, पंद्रह दशमलव छह सेंटीमीटर स्क्वायर। बताओ समझ आ गया? देखा, मतलब यहाँ पे मुझे ये करने से मेरा कितना आसान हो गया ये सवाल करना, ठीक है, कितना आसान हो गया इस चीज को हमें सॉल्व कर देना बहुत आसानी, क्योंकि देखो यहाँ पे मेरे पास थीटा का मान नहीं दिया था, अगर थीटा का मान यहाँ दिया होता तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे मान रख देता, इसकी जरूरत ही नहीं थी। थीटा का मान हमें नहीं पता है ना कि कितना है थीटा, यानी जो चाप है वो चाप की जो ये जो है वो कितना है नहीं पता हमें, इसलिए हमने ये तरीका अपनाया और इस तरीके से हमने यहाँ पे मान रख दिया। ये कहाँ से आया, समीकरण नंबर एक से, ठीक है, इसे लिख सकते हैं समीकरण एक से।
ये हमारा मान निकल के यहाँ पे हमने रख दिया, थीटा अपॉन तीन सौ साठ का मान हमने यहाँ पे रख दिया। समझ आ गया प्रश्न? आगे बढ़े हम अगले प्रश्न की ओर। ठीक है, देखो चार नंबर का ये प्रश्न आया था, एग्जाम में पूछा जाता है, चार नंबर में आएगा तो चार नंबर लायक तो है प्रश्न, क्योंकि थोड़ा सा ट्रिक है, थोड़ी सी ट्रिक है, पर ये ट्रिक यहाँ नहीं चलेगी क्योंकि आप पढ़ाई और अपनी तैयारी कर रहे हैं किस पे, invictaa पे। तो ये ट्रिक हम बदल देंगे किस में, एक शॉर्टकट ट्रिक में और एक बहुत इजी मेथड में, जो हम बिल्कुल मेथड सॉल्व करके और आपका आंसर ले आएंगे। ठीक है बेटा।